नमस्कार दोस्तों, मैं मिथुन स्वागत करता हूं आप सभी का the educator के प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आज के सेक्शन में हम लोग प्रधानमंत्री से जुड़े 30 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं, जो आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, तो इसलिए इस इस वीडियो को अंत तक आप लोग जरूर देखिएगा। और इस वीडियो को अपलोड करने से पहले हम लोग राष्ट्रपति से रिलेटेड 60 एमसीक्यू डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देख पाए हैं तो कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से वीडियो को देख लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए, पहला क्वेश्चन दिया है कि सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति कौन है। ठीक है, तो पूछा गया है कि सबसे कम एज में जो पीएम बने थे उनका क्या नाम है। तो देखिए, ऑप्शन दिया हुआ राहुल गांधी। तो राहुल गांधी तो अभी तक पीएम बने ही नहीं है, तो ये रॉन्ग ऑप्शन हो गया। इंदिरा गांधी जो हैं ये पीएम तो थे लेकिन सबसे कम एज वाली नहीं थे, ये भारत की प्रथम महिला पीएम थी। ठीक है, तो ये भी नहीं है। तीसरा ऑप्शन देखिए, हम लोग का राइट ऑप्शन है राजीव गांधी जो हैं वो प्रथम प्रधानमंत्री हैं जो सबसे कम एज में इन पीएम नियुक्त हुए थे। ठीक है, जो ये 1984 में इनका निर्वाचन हुआ था, उस टाइम इनका उम्र जो थी वो 40 वर्ष था। ठीक है, तो हम लोग का सबसे कम एज वाले जो पीएम है वो इनका राइट आंसर राजीव गांधी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट में है कि केंद्र सरकार का मुख्य प्रवक्ता कौन होता है। तो केंद्र सरकार का मुख्य प्रवक्ता जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट में दिया है कि प्रथम गैर कांग्रेसी सबसे अधिक दिनों तक प्रधानमंत्री रहने वाले कौन है। देखिए, प्रथम गैर कांग्रेसी पीएम नहीं पूछा गया, इसमें पूछा गया है कि प्रथम गैर कांग्रेसी जो सबसे अधिक दिनों तक पीएम बनने वाले कौन है। तो देखिए, ऑप्शन दिया हुआ है, एक में अटल बिहारी वाजपेयी, दो में है मोरारजी देसाई, तीन में है Narendra Modi और चार में है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, इसमें जो है वो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, जो कि इससे पहले जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी गैर पीएम थे जो सबसे अधिक दिनों तक कार्य किए थे, वो छः वर्ष और सतहत्तर दिन इनका कार्यकाल था। ठीक है, जो कि Narendra Modi उसको क्रॉस करके आगे निकल गए और अभी भी हैं, इसलिए इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। ठीक है, और ऑप्शन नंबर टू जो दिया हुआ है मोरारजी देसाई, ये प्रथम गैर कांग्रेसी पीएम थे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है। ठीक है, नीति आयोग, नीति आयोग का अध्यक्ष जो होता है वो प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, तो नीति आयोग जो है इसका पहले नाम योजना आयोग था। ठीक है, जो कि एक जनवरी 2015 को नीति आयोग, योजना आयोग का जो नाम है वो नीति आयोग कर दिया गया। ठीक है, और इसका अध्यक्ष जो है वो प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट में दिया है कि भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल किसकी सरकार द्वारा लगाई गई थी। तो भारत में पहली बार जो है राष्ट्रीय आपातकाल वो इंदिरा गांधी की सरकार द्वारा लगाई गई थी। ठीक है, और ये कब लगाई गई थी? तो देखिए 25 जून 25 जून 1975 को राष्ट्रीय आपातकाल लगाई गई थी, जो कि पिछला वीडियो में हम लोग इसके बारे में डिस्कस किए थे कि राष्ट्रीय आपातकाल जो है वो 300 अनुच्छेद तीन सौ बावन द्वारा लगाया जाता है, ठीक है। इसलिए अगर आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो पिछला वीडियो में वो कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से देख लें, ताकि ये जितना भी राष्ट्रपति से रिलेटेड जितना शक्ति उनका और कार्यकाल ये सब जितना सारा है सारा वीडियो उसमें डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को देख लें। तो इस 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 क्वेश्चन का जो आंसर था वो था Indira Gandhi, option number two. Next question देखिए, नेक्स्ट में है कि प्रधानमंत्री में सबसे बड़ा कार्यकाल किस प्रधानमंत्री का रहा है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री में सबसे बड़ा कार्यकाल जो है वो जवाहरलाल नेहरू का रहा है, जो कि भारत के फर्स्ट पीएम थे। तो इनका कार्यकाल जो है टोटल वो 16 वर्ष और दो सौ छियासी दिन टोटल था, ठीक है। तो इसका right answer option three. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि एक कार्यकाल में सबसे कम समय तक प्रधानमंत्री पद पर रहने का रहने वाले प्रधानमंत्री का नाम क्या है। तो एक कार्यकाल में जो है सबसे कम दिनों तक पीएम रहने वाले हैं अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। ये जो है तेरह दिन रहे थे, इसके बाद फिर से पीएम बने थे, लेकिन इस कार्यकाल में इनका जो टोटल था वो तेरह दिन ही थे। तो इसका right answer option three. Next question देखिए, नेक्स्ट में है कि सेनाओं का राजनीतिक प्रमुख कौन होता है। देखिए यहाँ राजनीतिक प्रमुख पूछा गया है, ठीक है। तो सेनाओं का जो राजनीतिक प्रमुख होता है वो प्रधानमंत्री होते हैं, राष्ट्रपति नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति जो सेनाओं के प्रमुख होते हैं लेकिन राजनीतिक प्रमुख जो है वो प्रधानमंत्री होते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि भारत में एक व्यक्ति कितनी बार प्रधानमंत्री बन सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, कोई सीमा नहीं है। यहाँ पे भारत में प्रधानमंत्री बनने का जो है वो कोई लिमिट नहीं है, वो जितना बार निर्वाचित हो सकते हैं उतना बार पीएम बन सकते हैं। तो इसका right answer option four. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रधानमंत्री का नाम क्या है। तो विश्वास मत जो है वो प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रधानमंत्री का नाम था वीपी सिंह। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन में दिया है आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर आपदा प्रबंधन का प्रमुख कौन होता है। तो जब आपातकाल लगाया जाता है तो उस टाइम जो है राजनीतिक स्तर पर आपदा प्रबंधन के जो प्रमुख होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, option number three right answer. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रीय एकता परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है। तो राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष जो है वो प्रधानमंत्री होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर थ्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया हुआ है कि सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति कौन थे? तो सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति जो थे वो मोरारजी देसाई थे, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, ये जो है एट्टी वन ईयर्स में पीएम बने थे, जो कि अभी तक सबसे ज़्यादा एज में प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री होता है, यानी option number one. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि हमारे संविधान के अंतर्गत किसी कार्यकारी अम, कार्यकारी का अमेरिकी राष्ट्रपति के साथ तुलना किया जाए तो वह कौन होगा? तो देखिए, हमारे संविधान के अंतर्गत जो कार्यकारी कोई भी हो, किसी कार्यकारी का अमेरिकी राष्ट्रपति के साथ तुलना किया जाए तो वह कौन होगा? तो उनका वो जो है वो भारत के प्रधानमंत्री होंगे, ये option number two. Next question देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का अध्यक्ष जो है वो प्रधानमंत्री होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि ऐसा व्यक्ति जो किसी भी सदन का सदस्य न हो प्रधानमंत्री बनाया जा सकता है, तो उसे कितने महीने के भीतर संसद के किसी भी सदन का सदस्य बनना पड़ेगा? देखिए, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि कोई ऐसा व्यक्ति, ठीक है, जो या तो ना तो राज्यसभा और ना तो लोकसभा का सदस्य है, लेकिन उनको पीएम बना दिया जा सकता है, तो वो कितने दिनों के भीतर उनको किसी भी संसद का सदस्य, संसद सदन का सदस्य बनना पड़ेगा, यानी राज्यसभा या लोकसभा किसी एक का सदस्य बनना पड़ेगा। तो वो वो जो लिमिट है वो है छः महीना का, यानी option number two right answer. Next question देखिए, नेक्स्ट में देखिए पूछा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन नंबर दिया fifty five, one twenty three, seventy five और सिक्सटी वन। तो देखिए फिफ्टी फाइव जो है वह राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका बोला जाता है। राष्ट्रपति के चुनाव का जो तरीका जो का जो उल्लेख है वो फिफ्टी फाइव में किया गया है। और वन ट्वेंटी थ्री जो है उसमें अध्यादेश के बारे में उल्लेख किया गया है, जो राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश लगाया जाता है इसका उल्लेख वन ट्वेंटी थ्री में किया गया। ठीक है, और सेवेंटी फाइव जो है इसका राइट आंसर होगा। सेवेंटी फाइव में प्रधानमंत्री की नियुक्ति का जो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है उसका उल्लेख सेवेंटी फाइव में है। ठीक है, और सिक्सटी वन जो है ये इसके द्वारा राष्ट्रपति द्वारा महाभियोग लगाया जाता है, राष्ट्रपति पे जो महाभियोग लगाया जाता है उसका उल्लेख सिक्सटी वन में है। इसलिए अगर आप लोग इस पुराना वीडियो जो राष्ट्रपति का था अगर नहीं देख पाए हैं तो उसमें हम ये fifty five, one twenty three, sixty one यानी कि राष्ट्रपति से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल थे उसको डिटेल में समझाएं हैं। तो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से उस वीडियो को ज़रूर देख लें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि प्रधानमंत्री को शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? प्रधानमंत्री को जो शपथ दिलाई जाती है वो किनके द्वारा दिलाई जाती है? भारत के मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, ये यानी राष्ट्रपति द्वारा। ठीक है, और राष्ट्रपति का जो शपथ था वो भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिया जाता है, जो कि पिछला वीडियो में हम लोग डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में है कि प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय निम्न में से कौन प्रधानमंत्री विधानसभा के सदस्य था? ठीक है, मतलब पूछा गया कि ऐसा प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो जब वो प्रधानमंत्री का पद ग्रहण किए थे उस टाइम वो जो है ना वो किसी विधानसभा के सदस्य थे। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी एच डी देवगौड़ा जो थे वो 1996 में पीएम बने, ठीक है, और उस टाइम वो जो है वो विधानसभा के सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि कौन प्रधानमंत्री की नियुक्ति के वक्त किसी भी सदन का सदस्य नहीं था। मतलब पूछा गया है कि ऐसा पीएम का नाम बताइए जो उनकी नियुक्ति के टाइम किसी भी सदन का सदस्य नहीं थे। तो इसका जो ऑप्शन टू है वो पीवी नरसिम्हा राव, वो राइट आंसर होगा, ठीक है। इनका चुन इनका जो चुनाव हुआ था वो नाइन सॉरी ये इन ये जब पीएम बने थे वो 1991 में हुए थे, नियुक्ति इनका हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव पीएम बने थे और उस टाइम वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। और पिछला क्वेश्चन में इसके बारे में हम लोग डिस्कस किए कि अगर किसी भी सदन का सदस्य नहीं रहता है तो उसे छः महीने के भीतर सदन का सद किसी भी सदन का सदस्य बनना पड़ता है और अगर वो नहीं बनते हैं तो उनको त्यागपत्र देना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि किस पर, किस प्रधानमंत्री की मृत्यु अपने कार्यकाल के दौरान भारत से बाहर ताशकंद में हुई थी। तो ठीक है, तो देखिए ताशकंद जो है वो रूस में है और ताशकंद में जो है वो लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हुई थी, ठीक है, उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है। और उस टाइम जो है इनकी जो मृत्यु हुई थी वो संदिग्ध निधन थी, मतलब वो अभी तक क्लियर नहीं हो पाया कि वो मर्डर हुई थी या मृत्यु हो गई थी अपने आप, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है। तो देखिए प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा 25 ईयर्स होती है, जो कि इसके बारे में पिछला वीडियो में डिस्कस कर चुके थे, ठीक है। तो देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया है one two three four, eighteen years, thirty five और ट्वेंटी फाइव, थर्टी। तो देखिए एटीन ईयर्स जो है ये मतदान करने का जो न्यूनतम आयु सीमा है वो एटीन ईयर्स है, ठीक है। और थर्टी फाइव जो है राष्ट्रपति के लिए होता है, राष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु सीमा जो है वो थर्टी फाइव ईयर्स होता है। और प्रधानमंत्री के लिए यानी लोकसभा का सदस्य बनने के लिए इसकी न्यूनतम जो आयु सीमा होती है वो ट्वेंटी फाइव ईयर्स होती है। इनका राइट आंसर ऑप्शन थ्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है कि प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए इसके बारे में पिछले क्वेश्चन में बता दिए हैं कि प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री जो थे वो मोरारजी देसाई थे, यानी ऑप्शन नंबर थ्री। और वो कब पीएम बने थे? 1977 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया हुआ है कि पहली बार कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में पदभार किसने ग्रहण किया था? तो पहली बार जो है कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में पदभार जो है ग्रहण किए थे गुलजारी लाल नंदा जी ने। ये कब किए थे? 1964 में। ठीक है, उस टाइम जब जवाहरलाल नेहरू जी का निधन हुआ उसके बाद वो गुलजारी लाल नंदा जो हैं वो कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है कि प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना ही त्यागपत्र दे दिया था? मतलब एक ऐसे पीएम का नाम बताइए जो संसद सत्र में उपस्थित भी नहीं हुए और त्यागपत्र दे दिए। तो वो थे चौधरी चरण सिंह जी, यानी ऑप्शन नंबर टू। ये पीएम बनने के पहले संसद संसद में गए थे, लेकिन पीएम बन बनने के बाद मतलब जितना दिन वो पीएम रहे उस कार्यकाल के दौरान जो है वो संसद सत्र में नहीं, एक बार भी नहीं गए थे, संसद में नहीं गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि लोकसभा में बहुमत दल का नेता कौन होता है? तो लोकसभा में जो बहुमत दल का नेता जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है, और वो बहुमत दल का नेता को ही प्रधानमंत्री चुना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट दिया है कि यदि कोई भी पार्टी बहुमत में ना हो तो राष्ट्रपति अपने विवेक से पीएम की नियुक्ति कर सकता है। उस पीएम को कितने महीने के भीतर विश्वास मत हासिल करना पड़ता है? तो देखिए, अगर पार्टी किसी भी, जैसे किसी भी पार्टी को अगर स्पष्ट बहुमत नहीं है तो राष्ट्रपति जो है अपने विवेक के अनुसार किसी को पीएम नियुक्त कर देते हैं, ठीक है, और उस पीएम को एक महीने के भीतर विश्वास मत हासिल पड़ना करना पड़ता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन टू होगा। अगर वो विश्वास मत हासिल नहीं कर पाते हैं तो वो उनको पीएम से इस्तीफा देना पड़ेगा। जो कि पिछला क्वेश्चन में देखे, एक वीपी सिंह जो थे वो विश्वास मत हासिल नहीं कर पाए थे, जिसके कारण उनको इस्तीफा देना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में दिया है कि प्रधानमंत्री का राष्ट्रपति को सूचनाएं प्रदान करने संबंधी कर्तव्य का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? 75, 78, 143, 65। तो देखिए 75 जो है इसमें क्या था कि राष्ट्रपति जो है वो प्रधानमंत्री को शपथ दिलाते हैं, मतलब प्रधानमंत्री का जो शपथ दिल दिलाना, वेतन भत्ता, ये सारा चीज़ जो है वो 75 में है, ठीक है। और 78 जो है इसका राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री का राष्ट्रपति को सूचनाएं प्रदान करने संबंधी जो कर्तव्य है वो 78 में बताया गया है, ठीक है। 143 जो है ये 143 में बताया जाया गया है कि राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेने की जो शक्ति है वो 143 में बताया गया और 65 जो है इसमें उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, तो इस ये जितने भी राष्ट्रपति से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो हम लोग बोले पिछला वीडियो में अपलोड कर चुके हैं, तो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिंक है, वहाँ से देख लें। ठीक है, आज का अंतिम क्वेश्चन है कि वर्तमान में भारत के उप प्रधानमंत्री कौन है? ठीक है, अमित शाह, राजनाथ सिंह, निर्मला सीतारमन और इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अमित शाह जो है वो भारत के गृह मंत्री हैं। ठीक है, क्या है? गृह मंत्री हैं। ले वो जो है उप प्रधानमंत्री नहीं है, यानी अभी वर्तमान में जो है वो भारत में एक कोई भी उप प्रधानमंत्री नहीं है, यानी उनका जो पोस्ट है वो पीएम मोदी खुद रखे हैं। और राजनाथ सिंह जो है ये रक्षा मंत्री हैं और निर्मला सीतारमन जो है वो वित्त मंत्री हैं। ठीक है, तो आज का अंतिम क्वेश्चन था। अगर आप लोगों को इस इस वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें, और अगर आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को को दबा लें ताकि जितना भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, और अगर आप आप लोग राष्ट्रपति का वीडियो नहीं देख पाए हैं तो कमेंट सेक्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके देख लें, जो कि पूरा डिटेल में बताया गया है। ठीक है, धन्यवाद।